हेई वाट सूफ पोजयर इत्स अमीच सपोर्ट्स नुडिशन स्पिसलिस्ट और आज मैं मसल फार्म की एसल प्री वर्क आउट रिव्यू करने वाला हूँ कैसे बॉडी में काम करती है किने लिना चाहिए विच साइंटिफिक प्रूफ और क्या साइड इफेक्ट्स है इसकी प्रीवर्क ओट खाईने से पहले सबसे पहले यह जानना ज़रुरी है कि क्या P.WK यह इन या अगर आप अपने पर्रीवर्क ऑट इसपर्ट्सिक या यूज़ोगे तो क्या होगा कि आपकी बस पैसे किवल बर्बाद जाएंगी आपको यह जानना जरूरी है कि इंग्रेंट्स कैसे काम करती है, क्या वो आप पे सूट करेगा या नहीं इसके लिए मैं एक ही करके सारे इंग्रेंट्स मैं समझाने वाला हूँ आपको ताकि आपको पता चले कि यह pre-workout आखिर आपके लिए है भी या नहीं सबसे पहले है इसमें carbohydrate zero and sugar zero इसका मतलब यह है कि इस product में बाहर से किसी प्रकार की चीनी एड नहीं की गई है जो बहुत अच्छी बात है पर इस product में इस product की taste कहां से आ रही है इसके बारे में मैं आपको कुछ दिर बाद इस वीडियो में बताने वाला हूँ next है vitamin C and vitamin E यह दोनो anti-oxidant है anti-oxidant क्या काम करती है और क्या फाइदे है यह मैं अभी समझाता हूँ हमारे बाडी में जब हमें stress या किसी प्रकार की pollution यह सब जो होती है हमारी life में तो हमारी बाडी में क्या होता है कि free radicals यह बनते रहते हैं और जितनी ज़्यादा free radicals अपकी बाडी में बनेगी उतनी क्या होगा कि अपकी body जो है वो बिमार पढ़ने के chances है अब क्या है कि क्योंकि यह anti-oxygen से काम करती है vitamin C and vitamin E अब क्या होगा कि anti-oxygen यह free radical को कम करने में काम करती है जिसके कारण अब इससे आपको workout के बाद recovery and muscle building में help मिलेगी ना कि आप बिमार पढ़ोगे next vitamin B6 vitamin B6 का काम होता है glucose generate करना exercise के दौरान अब जितनी जादा glucose आपकी body generate करेगी उतना क्या होगा कि आपको energy मिलेगी next vitamin B12 B12 का काम होता है कि हमारी nervous system यानि की दिमाग को proper functioning में help करती है next is creatine monohydrate जो कुछ फल के लिए energy produce करती है खास करकि जब आप heavy lift करते हो like power lifting या body building कर रहे हो तब बहुत जादा help करती है जिसमें creatine monohydrate पे मैंने dedicated एक video बना हुआ है with scientific explanation कैसे body पे काम करती है next is beta alanine जो carnosine trademark की है मतलब top class quality की है अगर muscle form assault लेने के बाद आपके body में खुझली या tingling sensation जिसे कहते है वह हो रही है यह कुछ नहीं है बस beta alanine की side effects आप बोल सकते हो beta alanine की जो function है वो मैं अभी समझाता हूं आपको beta alanine की क्या फायदे है body में जब भी आप workout करते हो let's say आपकी arms दे है आप मार रहे हो biceps right अगर आप biceps train कर रहे हो तो क्या होता है कि let's say last की आपने note क्यों होगा कि आकरी के दो थीन reps जो है उसमें burning sensation आपको बहुत जादा होगी biceps पे तो उस समें क्या होता है कि give up करने का मन करता है यह जो burning sensation है यह होता है आपकी lactic acid build होने से muscles में so जब आप beta alanine लेते हो यह क्या होता है कि जो lactic acid की built होती है इसे थोड़ा कम करती है जिसके कारण क्या होता है कि आप extra आप 2-3 reps easily आप मार पाऊगे तो यह एक advantage मिलती है आपको beta alanine से अगर आपको number of reps इंक्रीज करनी है next है bethene anhydrase जो specially help करती है आपको तागत बढ़ाने में और muscle की endurance में यह खास करकी help करेगी जो endurance activities में है अगर आप endurance activities like marathon या cyclist हो फिर यह आपको इंगरेंट बहुत जादा help करने वाली है आपको famous pre-workouts में यह जरूर मिलेगी दो चीज़ इसका काम यह होता है कि जब दोनों रहते हैं एक pre-workout में तो specially आपकी mental focus and concentration में बहुत सब्सक्राइब करती है L-glycine के कई सारे फाइदे यह anti-oxidant के तौर पे भी काम करती है कुछ दिर पहले मैंने अपको detail में समझाया वाइटमीन C और वाइटमीन E की तरह कि कैसे यह काम करती है और L-glycine की और फाइदे यह है कि आपको राग को जो नीन दाती है वह बहुत अच्छा आएगी अगर आपके ingredients pre-workout में L-glycine काम होता है कि fat loss में अपको मदद करती है स्पेशली जो आपको इसे टाप करती है और energy प्रोड्यूस करती है जो fat loss में अपको help करती है तीस और कलोरिंग के लिए खुछ नैश्वल एन आर्टिफिशल फीवर्स एड की गई है स्पेशली सुक्रलोस एंड एसे सल्फिम पोटाशियम यह करीब शायद तीन ग्राम के असपास है मैंने रफली बताया अगर आप वन स्कूप की जो क्वांटिटी है 11.5 ग्राम से अगर आप supplement facts को अगर आप आड करोगे और 11.5 से सब्ट्रैक करोगे तो तीन ग्राम के सब्सक्राइबर्स को जो भी मुझे सपोर्ट करेंगे इस जर्नी में इस दौरान इसलिए शेर करना ना भूले अभी तक अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंड ली सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक वगयरा करते रहें और कॉमें में पूछ से रहें किसी प्रकार के अगर आपकी डाउट है तो फॉलो करें मुझे मेरे सूशल मीडिया फेस्बुक ट्विटर इंस्टाग्राम स्नापचाट अमित फिजीक पे सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकॉन को और ले जाए अपनी ट्रेनिंग को नेक्स करते हो कि यह प्रीवक आउट स्पेशली आपको हिल्प करेंगी फैट लॉस के दौरान वह इसलिए विजब भी आप लॉस करते हो या वजन घटाते हो तब क्या होता है कि आप क्लोरिक डिफिशेट में रहते हो और आपकी बॉड़ी को जो एनरजी है वो कम मिलती है अब क मिलती के बारे में अगर प्रीवक आउट आपकी बहुत जादा स्ट्राउंग वही तो क्या होता है कि वरक आउट के बाद एनरजी क्रैश होती है और गुड़ न्यूज यह है आप सभी के लिए कि यह प्रीवक आउट मुसल फाम एस्वाल्ट इतनी जादा स्ट्राउंग इसलिए इनरजी क्रैश नहीं होती है विच इस ए गुड़ तेंग सो हम कह सकते हैं कि इस प्रीवक आउट में किसी प्रकार की साइड एफेक्ट्स नहीं है अगर आपकी किसी प्रकार की मेडिकल कंडिशन है या प्रीवक आउट लेने से कुछ दिक्कत हो रही है आपको तो मैं काइंडली रिक्वेस्ट करूँगा आप सबी से कि फिर यूज ना करें या स्टॉप करें इस प्रीवक आउट को लेना इंडिया में मसल फाम एसॉल की प्राइज है अराउंड 2,000 रूपीज पर 30 सर्विंग्स जो फिरली प्राइज है एक इंटेनेशनल ब्रैंड होने से यूज कर सकते हैं नो प्राब्लम नेक्स अगर आप सोच रहे हो कि किने यूज करना चाहिए किस टाइप की स्पोर्स आइमीन तो यह दोनों टाइप की स्पोर्स को सूट करेगी खासकर कि जिने शॉट टम के लिए एनरजी जरुवत परती है खासकर कि बॉड़ी बॉड बॉड़ा किंथ दैनली जासे इंडिस इसमें आडेन्स के लिए इसमें जो एंडियरंस के लिए स्पेशली सुट करती है carry so much for आइक करे वीडियो को हगर आपकोु आप करे नीचे अगर आपको किसी बीस्राकार की डवन है कि ये लिंक्स आप इस्तिमाल करें और P Workout को इस्तिमाल करें तब जाके आपको 100% रिजल्स मिलेगी. Supplements काम नहीं करती हैं, बार बार मैं बोल रहा हूं आपको कि without proper workout, rest and diet. So keep supporting, keep loving, love you. This is Amit signing off.